सो, मैंने tws पे बहुत सारे वीडियोस बना लिए हैं एंड काफ़ी लोगों में कुछ टर्म्स को लेके, कुछ सवालों को लेके डाउट क्रिएट होता है। सो, मैंने सोचा इस वाली वीडियो में क्यों ना मैं उन सारे टर्म्स या भी जो भी उनके डाउट हैं उनको थोड़ी क्लियर करने की कोशिश करूं। So I know one more thing कि बहुत सारे लोग अभी आप जाओगे एंड बोलोगे कि इस प्राइस ब्रैकेट में बेस्ट tws कौन सा है। सो, मैंने सारे प्राइस ब्रैकेट के हिसाब से right from 1500 rupees till 5000 rupees description में लिंक दे दिया, जाके चेकआउट कर लेना। सो, सबसे पहला जो सवाल है, नेक बैंड हो या tws हो, उनमें ये रहता है कि हिस साउंड जो होती है वो क्यों आती है, क्या हिस साउंड रहना ख़राब है, क्या ये फॉल्टी tws है या मेरा यूनिट फॉल्टी है। सो हिस साउंड रहना, जो एक हिसिंग साउंड रहता है, वो बिल्कुल भी फॉल्ट वाली चीज़ नहीं है। बहुत सारे महंगे हेडफोन्स, earphones सब में वो हिस साउंड रहता है। जब आप म्यूज़िक को पॉज करते हो या वीडियो को पॉज करते हो तभी रहता है वो, थोड़ी देर बाद अपने आप बंद हो जाता है, लाइक एक मिनट दो मिनट बाद। एंड बेसिकली वो तभी रहता है जब ईयरफोन जो है वो चल रहे होते हैं, ठीक है, वो एक ambience noise kind of create करने की कोशिश करते हैं। एंड ये सारे महंगे हेडफोन्स earphones में भी होता है। सो ऐसा नहीं है कि आपका जो tws या नेक बैंड है वो ख़राब है। अगले कुछ टर्म्स हैं, लाइक बहुत बार आपने सुना होगा, मैं एक रिव्यूअर हूँ, मेरे जैसे और जितने भी रिव्यूअर्स हैं उनके मुंह से कि हाइज अच्छे हैं या बेकार हैं, लोज अच्छे हैं या बेकार हैं, या कह सकते हो जो मिड्स हैं वो अच्छे हैं या बेकार हैं, या सेम ट्रेबल वोकल्स एंड जो हमारे बेस होते हैं वो बेकार हैं अच्छे हैं। सो बेसिकली मैं आपको एक क्लियर कट आइडिया दे देता हूँ। जब हम हाइज बोलते हैं ना, हाइज हाइज का मतलब होता है ट्रेबल, मतलब जो इंस्ट्रूमेंट वगैरह बजती है तो उनके बीट कितने प्रॉपरली सेपरेट हो रहे हैं, उनकी आवाज़ कितनी ऊपर तक जा रही है, फ्रीक्वेंसी कितनी ऊपर तक जा रही है एंड कितनी अच्छी है, पंची है या नहीं, मतलब बिखर तो नहीं रही है ऊपर। सो हाइज मतलब ट्रेबल, यही होता है, सेम है ये चीज़। मिड्स मतलब वोकल्स जो हम बोल रहे हैं, तो बेसिकली ये दोनों चीज़ सेम है। मिड्स मतलब वोकल्स एंड जो लोज होते हैं तो उनको हम बेस बोलते हैं, जो बहुत सारे लोगों को बहुत सारे लोगों को पसंद है। सो हाइज मतलब ट्रेबल्स, मिड्स मतलब वोकल्स एंड लोज मतलब बेस, ठीक है। सो ये एक काफ़ी बड़ा कंफ्यूजन रहता है लोगों में जनरली, मैंने देखा है। सो ये चीज़ आप अपने जहन में बिठा लेना। बेसिकली लेमैन टर्म्स में समझाने के लिए हम ऐसे ही बोलते हैं, लाइक हाइज मतलब ट्रेबल होता है एंड लोज मतलब बेस होता है। मैं कितनी बार रिपीट कर रहा हूँ, खैर। सो अगला जो सवाल है वो ये आता है कि हमको ये tws या नेकबैंड फिट होंगे या नहीं होंगे। तो ऑनेस्टली बताऊं दोस्तों, फिट बहुत ही ज़्यादा सब्जेक्टिव चीज़ होती है। लाइक कई बार ऐसा हुआ है कि कोई tws या earphones मेरे घर पे आए हैं एंड मेरे ही फैमिली मेम्बर्स को एक पर्टिकुलर tws बहुत अच्छे से फिट हो रहे हैं और मुझे बिल्कुल नहीं हो रहे हैं, या वाइस वर्सा। सो फिट काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्टिव है।
आप अगर कोई भी tws खरीदते हो, पहले तो अलग अलग जो earbuds आते हैं उनको आप चेक कर लो कि आपके कानों में कौन से फिट होते हैं। अगर मैं एक नॉर्मल रूल बताऊं तो अगर आपके कान छोटे हैं, क्योंकि मेरे कान बहुत छोटे हैं, सो अगर आपके कान छोटे हैं तो जो सबसे स्मॉलेस्ट ईयर टिप आता है ना सिलिकॉन वाला, वो अटैच करो अपने ईयरफोन के साथ या tws के साथ एंड उसको फिर यूज़ करो, ठीक है। एंड सेम अगर आपके कान बहुत बड़े हैं तो सबसे बड़ा वाला जो ईयर टिप होता है ना सिलिकॉन का, वो अटैच करो एंड देन यूज़ करो। सो बेसिकली ऐसे ट्राई करो एंड उसके बावजूद अगर आपको लगता है फिट अच्छी नहीं है देन रिटर्न कर दो या रिप्लेस कर दो। मतलब रिप्लेसमेंट का तो खैर मतलब कोई सेंस नहीं बैठता क्योंकि वापस आपके पास वैसे ही सेम सेट ऑफ tws या earphones ही आएंगे, इससे अच्छा आप रिटर्न कर दो। अगला सवाल आता है ड्यूरेबिलिटी पे। कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ प्रोडक्ट्स आते हैं हमको यूज़ करके लाइक एक, एक हफ्ता होता है या दो हफ्ते होते हैं एंड लोग पूछते हैं कि इसकी ड्यूरेबिलिटी कितनी है, क्या ये एक साल चलेंगे, दो साल चलेंगे, तीन साल चलेंगे। सो, पहली चीज़ तो मैं क्लियर करना चाहूँगा, tws से मुझे बहुत कम उम्मीदें हैं जितने भी ब्रांड्स हैं। पहली चीज़ क्योंकि एक तो आफ्टर सेल सर्विस ऑलमोस्ट सारे ही tws ब्रांड की बेकार है, वन प्लस की छोड़ दूँ और ओप्पो की छोड़ दूँ, बोट, नॉइज़, इन सब की after sale service is quite bad to be honest, like ये सच्चाई है, ठीक है। कई बार ऐसा हुआ है मैंने खरीदा प्रोडक्ट एंड कुछ अगर ख़राब निकला, मैं रिप्लेस कराने की कोशिश कर रहा हूँ उनके अगर वेबसाइट से तो नहीं होते हैं ईजिली, इसलिए मैं अमेजॉन से ही मोस्टली ख़रीदता हूँ या तो फ्लिपकार्ट से, इनकी return policy replacement policy better है, ठीक है। एंड फर्दर बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि क्या ये एक साल चलेंगे, दो साल चलेंगे। सो एक साल की ही उम्मीद रहती है मेरे को मैक्सिमम। एंड दूसरी चीज़, अगर हम एक हफ्ते से यूज़ करें तो हम एक्चुअली में आपको ड्यूरेबिलिटी का बेटर आइडिया नहीं दे सकते हैं। आपको तब ऐसी वीडियोस देखनी चाहिए जो टाइटल में डाल रहे हो कि using this tws post eight months या फिर after eight months six months review, जो लॉन्ग टर्म रिव्यूज़ होते हैं आप उनको चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि ड्यूरेबिलिटी हम दो हफ्ते में नहीं बता सकते हैं आपको। लेकिन अगर मैं आपको अपने यूज़र एक्सपीरियंस के बेसिस पे बताऊं तो देखो ऐसा है कि जो tws होते हैं वो अच्छे ही होते हैं मोस्टली, लेकिन कुछ tws होते हैं जब ज़मीन पे गिरते हैं टूट जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। सो आप ट्राई करना मैक्सिमम टाइम कि अगर गिर भी रहे हैं तो वो एक सॉफ्ट सरफेस पे गिर रहे हैं, हार्ड सरफेस पे गिरेंगे तो चांसेस आर हाई कि वो टूट जाएं। टूट जाएं इन द सेंस मतलब ऐसे टूट के दो पीसेस में नहीं हो जाएंगे ऑब्वियसली, इतने वीक नहीं रहते हैं, बट उनके अंदर का जो मैकेनिज्म वो हिल जाता है, ठीक है, वहाँ थोड़ा अर्थक्वेक टाइप हो जाता है तो ड्राइवर वगैरह ऊपर नीचे हो जाते हैं, जिसकी वजह से कभी आपने बहुत बार सुना होगा लोग बोलते हैं हमारे इस राइट वाले ईयरबड में आवाज़ कम हो गई है, लो हो गई है। सो ये एक चीज़ का मैंने दिक्कत देखा हुआ है। फर्दर लोग पूछते हैं 1500 में हमको कौन से बेस्ट tws मिलने वाले हैं। पहली चीज़ 1500 में आपको अच्छे tws नहीं मिलने वाले। मैं हर बार अपने वीडियोस में यही बोलता हूँ कि अगर आपका बजट 1500 का है तो आप ट्राई करो नेक बैंड लेने का। क्यों? उसका सिंपल सा रीज़न है दोस्तों, tws थोड़ी कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी है, उतना ईजी नहीं है जितना आप सोच रहे हो। जस्ट बिकॉज वो बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली लॉन्च हो जाते हैं, मतलब हर एक कंपनी हर दूसरे तीसरे हफ्ते बेसिकली लॉन्च कर देती है tws boAt and Noise. That doesn't mean कि वो बहुत ही ईजी टेक्नोलॉजी है टू मास्टर, क्योंकि एक 1500 के डिवाइस में, इतने छोटे से डिवाइस में बहुत सारी चीज़ें उनको इंटीग्रेट करनी पड़ती है जो ईजी नहीं होता, ठीक है। तो कहीं ना कहीं वो कॉस्ट कटिंग करते हैं, जिसकी वजह से 1500 में आपको जो फाइनल प्रोडक्ट मिलता है TWS के फॉर्म में वो इतना खास नहीं होता, इतना रिफाइंड नहीं होता। लेकिन जो नेक बैंड है वो मच बेटर होते हैं। आप ऑडियो क्वालिटी को देख लो या फिर आप कॉल क्वालिटी देख लो, लेटेंसी देख लो, बैटरी बैकअप देख लो, ऑलमोस्ट हर मामले में। सो 1500 से नीचे तो मैं यही रिकमेंड करूंगा कि आप नेक बैंड खरीदो। अब आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल कि बैटरी बैकअप, सर आपने इतना बोला था, हमको तो इतनी मिल रही है बैटरी बैकअप, ये तो कम मिल रही है, क्या करें? देखो ऐसा है दोस्तों कि जो बैटरी बैकअप है ना वो बहुत ही आइडियल सिनेरियोज में कंपनी टेस्ट करती है, ठीक है। कंपनी लाइक वो एकदम मस्त सिनेरियो में जहाँ कनेक्शन एकदम स्टेबल होगा या मोस्टली शायद डाउनलोडेड सॉन्ग्स होंगे जिनको वो सुनते हैं एंड वो 50% वॉल्यूम पे मैक्सिमम टेस्ट करते हैं, तो इससे उनको ऑप्टिमाइज रिजल्ट मिलता है, मोस्ट ऑप्टिमम रिजल्ट मिलता है। हम जो रिव्यूअर्स होते हैं, लाइक मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैं 60 टू 70% वॉल्यूम पे ही चेक करता हूँ, क्योंकि ज़्यादा हाई वॉल्यूम वाले म्यूजिक इतना नहीं पसंद आता। सो 60-70 पे डिसेंट अमाउंट ऑफ वॉल्यूम रहता है, तो मैं उस अमाउंट पे चेक करता हूँ, उस लेवल पे चेक करता हूँ एंड वहाँ पे मेरे को भी काफ़ी ठीक ठाक जितनी कंपनी ने बोली होती है उससे थोड़ी कम बैटरी बैकअप मिल जाती है। लेकिन एक चीज़ याद रखना, जब आप कॉलिंग करते हो या फिर गेमिंग कर रहे हो वाईफाई पे एंड वहाँ पे आपका माइक भी यूज़ हो रहा है, तब बैटरी बैकअप काफ़ी जल्दी ड्रेन आउट होती है। सो, आपको अगर कॉलिंग पे उतना बैकअप नहीं मिल रहा है जितना कंपनी ने बोला है या जितना एक रिव्यूअर ने बोला है, दैट डजेंट मीन कि उसकी बैटरी ख़राब है, दैट मीन्स कि कॉलिंग में ड्रेन आउट जल्दी होते हैं। एंड जो कंपनी होती है वो कॉलिंग को लेके टेस्ट नहीं करती, वो सिर्फ प्लेबैक्स को लेकर टेस्ट करती है, मतलब गाने सुनते हुए टेस्ट करती है, वो कॉलिंग को लेकर टेस्ट नहीं करती। सो, जब भी आप कॉलिंग करोगे तब बैटरी जल्दी ड्रेन होगी इन कंपैरिजन टू जब आप गाना सुन रहे होगे। And same goes for gaming. Gaming करते टाइम जब आप माइक वगैरह यूज़ करते हो एंड वाईफाई से कनेक्टेड हो, फोर जी यूज़ कर रहे हो, तो बैटरी थोड़ी जल्दी ड्रेन आउट होती है। सो, दोस्तों ये थे कुछ सवाल जिनको मैंने आंसर करने की पूरी कोशिश की है। फर्दर अगर आपका कोई भी सवाल है या सुझाव है आप कॉमेंट कर सकते हो, मैं ऐसे ही यूजफुल वीडियोज़ लाने की कोशिश करता रहूँगा एंड आई होप आप लोगों को ये वीडियोज़ हेल्पफुल ज़रूर लगेंगी एंड आपका डिसीजन मेकिंग ईजी कर पाएंगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर नहीं किया है तो, एंड लाइक भी करो, और मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। Until then, over and out.